Hello guys, welcome to BMS वाला। आज हम AGADTANTRA 2ND PROF की वीडियो लेके आए हैं, इसमें हम विष पंचभौतिक परीक्षा कवर कर, करेंगे। तो इससे पहले हमने पढ़ा था कि विषाक्त अन्न की परीक्षा कैसे की जाएगी, क्या-क्या उसके मेथड्स है और क्या-क्या उसके लक्षण है, वो हमने पढ़ा था। इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि विष जो पंचभौतिक परीक्षा यानी पंचभौतिक रूप से कैसे परीक्षा उसकी की जा रही है। सबसे पहले शब्द परीक्षा। शब्द परीक्षा में क्या होता है, आकाश गुण प्रधान होता है। तो विष युक्त पदार्थ जब अग्नि में डाला जाएगा तो चहचहाट की आवाज के साथ जलता है। मतलब ऐसा कोई पदार्थ है, ऐसा कोई खाना है, अगर उसमें विष मिला हुआ है और उसको अग्नि में डाला जाए तो उसमें चहचहाट की आवाज आती है, मतलब चटक चटक कर वो फूटता है तो हमें सुनाई देता है। आगे क्या बताया गया, स्पर्श परीक्षा यानी छूकर। अगर स्पर्श परीक्षा है तो कौन, उसमें स्पर्शन इंद्रियां होती हैं। तो विषयुक्त पदार्थ जब हाथों से स्पर्श करा जाता है तब वह दाह, शोथ, शून्यता उत्पन्न करके नाखूनों को गिरा देता है। मगर ऐसा पदार्थ जिसमें विष मिला हो उसको हम हाथों से छू लें तो दाह यानी जलन उत्पन्न करता है, शोथ यानी स्वेलिंग, शून्यता यानी कुछ फील नहीं होता, वहां पे सेंसेशन ही खत्म हो जाती है और नाखून तक भी गिर जाते हैं। ये सारे प्रॉब्लम क्रिएट करता है। आगे क्या बताया गया, रूप परीक्षा। रूप परीक्षा क्या है, इसमें आंखों, आंखों से देखते हैं। तो विष युक्त पदार्थ जब अग्नि में डाला जाता है तब अग्नि का रंग मोर की गर्दन के समान नीला हो जाता है। ऐसा पदार्थ जिसमें विष मिला और उसे अग्नि में हम डाल दें तो उसकी जो ज्वाला निकलती है या फिर कह सके उसमें जो लपटें निकलती हैं वो ऐसी होती है कि जो नीले रंग की मोर की गर्दन होती है उसके समान नजर आती है। आगे इसमें क्या बताया गया है, रस परीक्षा। विषयुक्त पदार्थ पर यदि मक्षिकाएं बैठ जाएं तो उनकी मृत्यु हो जाती है। रस परीक्षा कुछ इस प्रकार बताएगी, अगर उस पर मक्खियां बैठ जाएं और मक्खियां वो रस का सेवन करेंगी विषयुक्त जिस खाने में विष मिला है ऐसे में, तो उनकी मृत्यु हो जाती है। रस परीक्षा का लक्षण बताया गया है। आगे यह बताया गया गंध परीक्षा। विषयुक्त पदार्थ की गंध यदि नासिका में प्रविष्ट हो जाए तो शिरशूल, हृदय वेदना एवं मूर्छा उत्पन्न हो जाती है। मतलब ऐसा खाना जिसमें विष मिला हुआ है और उसको अगर नासिका से प्रविष्ट हो जाए, मतलब अगर हम उसे सूंघ ले गलती से या फिर जानबूझकर उसे सूंघ ले तो शिरशूल यानी हेडेक, सर में दर्द हो जाएगा, हृदय वेदना यहाँ तक कि कार्डियोवास्कुलर डिजीज और हृदय में दर्द भी हो सकता है, और मूर्छा यानी बेहोशी उत्पन्न हो सकती है। ये सारी प्रॉब्लम इसके अंतर्गत बताई गई है, गंध परीक्षा के अंदर हमें बताई गई है। तो thank you guys, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।